असलाव अलेकुम नमस्कार दोस्तों नया साल बहुत-बहुत मुवारकबाद बहुत-बहुत सुपकामना है इसी के साथ दोस्तों आप सब लोगों के लिए मैं अहमजान करे लेकर आया हूँ कि भारत और सौधी अरब के बीच जो अब तक लागडाउन के बाद से फ्लाइट सर्विस शुरू नहीं हुई है वो शुरू होने के आसार बन रहे है नया साल पे तो नया साल पे जो लोग अपने घर आया है चुट्टी पर जो अभी तक फसे हुई है उन्हों के लिए एक बहतर ख़बर आ रही है कि भारत सरकार और सौधी सरकार एर बबबल एग्रिमेंट के लिए बातचीत कर रहे है वो जल्द से जल्द आप लोगों के सामने आ जाएगी आप सब लोगों को पता है कि अब तक लागडाउन के बाद भारत सरकार 24 देसों के साथ एर बबबल एग्रिमेंट कर चुकी है जिसमें अभी तक सौधी अरब और सिंगापूर जैसे देसों को सामिल नहीं किया गया है तो भारत की जो मिनिस्ट्रिय सिविलिवेशन उन्होंने जानकारी दिये कि जल्द से जल्द भारत और सौधी अरब के बीच इसके लब भारत और सिंगापूर के बीच में भी एर बबबल एग्रिमेंट हो जाएगा उसके बाद भारत से पैसेंजर आ जा सकेंगे वहां के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी तो यह एक एहम खबर है बड़ी खबर है उन लोगों के लिए रहत भरी खबर है जो इंडिया आया हुए थे अभी भी रुके हुए नहीं जा पाए हैं कोई छुटी पर आया हुआ था या कोई और मसले को यसे आया हुआ था तो वह समस्या ऐसा लग रहा है कि नए साल में दूर हो जाएगी क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है कि दोनों सरकारे ने इसे पहले भी बात की थी लेकिन कोई नाइंटीन के वज़े से वो चीज़ें आगे नहीं बढ़ पाई तो अब ऐसा लग रहा है कि नए साल में जो नया आगाज होगा नहीं उमीदे लेकर आएगा उन लोगों के लिए जो अभी तक फसे हुए थे काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है उनको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो उनकी दिक्कते ऐसा लग रहा है कि नए साल में खत्म हो जाएंगी जो सिविल इवेशन ने जानकारी दी है उसके हिसाब से तो ऐसा लग रहा है कि सायद बातचीत अंतिम दोर में बिल्कुल चल रही है और हो सकता है कि बहुत ही जल एक सुखत समाचार सुनने को मिल जाए कि फलाइट सेवा इतनी तारीक से सुरू हो रही है तो हम दुआ करते हैं उम्मीद करते हैं कि जल से जल शुरू होगी